हमने रासायनिक अभिक्रियाओं के द्वारा विभिन्न गैसों को बनाया है तथा उसकी पहचान संबंधित परीक्षण किए हैं, जैसे धातुएँ अम्लों तथा क्षारों से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस के निर्माण करती हैं तथा इस गैस के जलने पर उत्पन्न पॉप ध्वनि से हम सभी परिचित हैं। इसी प्रकार सोडियम कार्बोनेट की अभिक्रिया तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से कराने पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस का निर्माण होता है, जिसे चूने के पानी में प्रवाहित करने पर उत्पन्न दूधिया रंग से हम सभी परिचित हैं। आज हम sulphur dioxide गैस के निर्माण, इसके भौतिक तथा रासायनिक अभिलक्षणों से संबंधित प्रयोग करेंगे। इसके लिए आवश्यक सामग्री कॉपर छीलन, तनु सल्फ्यूरिक अम्ल, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल, पोटेशियम परमैंगनेट, पोटेशियम डाइक्रोमेट, लाल एवं नीला लिटमस पत्र, गोल पैंदे का फ्लास्क, थिसिल कीप, निकास नली, एक दो छिद्र वाला कॉर्क, प्रयोगशाला स्टैंड, बर्नर, तार जाली, त्रिपाद स्टैंड, मापक सिलेंडर। sulphur dioxide gas के निर्माण के लिए हमने गोल पैंदे के फ्लास्क में पाँच ग्राम कॉपर की छीलन ली हुई है। इसमें अब हम सांद्र एच टू एस ओ फोर मिलाएंगे। यह सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल धीरे-धीरे इस फ्लास्क में इतना डालेंगे कि थिसिल फनल इसमें डूब जाए। अब बर्नर की सहायता से इसे गर्म करेंगे। आप देख रहे हैं गैस जार में गैस एकत्र हो गई है। अब इस बर्नर को हटा देंगे। इस गैस जार को निकास नली से अलग करके अब एक-एक करके नम, नीला एवं लाल लिटमस पत्र इस जार में ले जाएंगे तथा लिटमस पत्र के रंग में होने वाले परिवर्तन को देखेंगे। आप देख रहे हैं कि यह नीला लिटमस पत्र गैस जार में डालते ही लाल हो गया है।
अब इसमें लाल लिटमस पत्र को गीला करके जार में ले जाएँगे। आप देख रहे हैं कि लाल लिटमस पत्र के रंग में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। अब एक परख नली में लगभग दो एम एल पोटेशियम परमैंगनेट का विलयन लेकर इसमें तनु सल्फ्यूरिक अम्ल मिलाएँगे। इसी प्रकार एक परख नली में पोटेशियम डाइक्रोमेट का विलयन बनाएँगे तथा इसे अम्लीकृत करने के लिए कुछ तनु सल्फ्यूरिक अम्ल मिलाएँगे। अब बर्नर की सहायता से इस फ्लास्क को पुनः गर्म करेंगे। गैस बनने के उपरांत बारी-बारी से परखनली में बनाए हुए पोटेशियम परमैंगनेट और पोटेशियम डाइक्रोमेट के विलयन को ले जाएँगे। हमने एक परख नली में पोटेशियम परमैंगनेट का तथा दूसरी परख नली में पोटेशियम डाइक्रोमेट का विलयन बनाकर रख लिया है। आप देख रहे हैं फ्लास्क में गैस बन रही है। अब इसमें बारी-बारी से पहले पोटेशियम परमैंगनेट का विलयन ले जाएँगे और इसके रंग में होने वाले परिवर्तन को देखेंगे। पोटेशियम परमैंगनेट का रंग धीरे-धीरे करके रंगहीन होता चला जा रहा है। पोटेशियम परमैंगनेट का विलयन यह गैस पास होने से रंगहीन हो गया है। आप देख रहे हैं पोटेशियम परमैंगनेट का गुलाबी रंग गैस प्रवाहित करने पर रंगहीन हो गया है। अब हम पोटेशियम डाइक्रोमेट को विलयन को ले जाएँगे।
तथा इसमें गैस प्रवाहित करेंगे एवं पोटेशियम डाइक्रोमेट के विलयन के रंग में परिवर्तन को प्रेक्षित करेंगे। आप देख रहे हैं इसका रंग धीरे-धीरे करके हरा होता चला जा रहा है। आप स्पष्ट रूप से देख पा रहे हैं कि पोटेशियम डाइक्रोमेट का विलयन हरा हो चुका है। अब इस बर्नर को बंद करके यहाँ से हटा देंगे। इस प्रयोग में आपने देखा कि जब कॉपर छीलन में सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल मिलाते हैं तो sulphur dioxide गैस बनती है। sulphur dioxide gas जल से अभिक्रिया कर सल्फ्यूरस अम्ल बनाती है, जो नीले लिटमस पत्र को लाल कर देती है। sulphur dioxide गैस अम्लीय पोटेशियम परमैंगनेट विलयन से अभिक्रिया कर मैंगनीज सल्फेट बनाती है, जिससे पोटेशियम परमैंगनेट का विलयन रंगहीन हो जाता है। Sulphur dioxide gas potassium dichromate विलयन को हरे रंग के क्रोमियम सल्फेट विलयन में परिवर्तित कर देती है। आज के इस प्रयोग में हमने sulphur dioxide गैस को बनाया तथा उसके अभिलक्षण से संबंधित कुछ परीक्षण किए। इस प्रयोग में आपने देखा कि जब कॉपर छीलन सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया करती है तो sulphur dioxide गैस बनती है। sulphur dioxide gas जल से अभिक्रिया कर सल्फ्यूरस अम्ल बनाती है, जो नीले लिटमस पत्र को लाल कर देती है। sulphur dioxide gas अम्लीय पोटेशियम परमैंगनेट विलयन से अभिक्रिया कर मैंगनीज सल्फेट बनाती है, जिससे पोटेशियम परमैंगनेट का विलयन रंगहीन हो जाता है। Sulphur dioxide gas potassium dichromate विलयन को क्रोमियम सल्फेट में परिवर्तित कर देती है, जो हरे रंग का होता है। तो आज के इस प्रयोग में हमने sulphur dioxide गैस को बनाया तथा उसकी पहचान के संबंधित कुछ परीक्षण किए।